This question is from the chapter Application of Derivative. Question बहुत ही इंटरेस्टिंग है और बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, ठीक है। मल्टीपल कॉन्सेप्ट्स यूज हो रहे हैं इसमें। क्वेश्चन पढ़ते हैं। Let P x be a polynomial of degree 4। Okay, P x be a polynomial of degree 4 having extremum at x is equal to one comma two, और उसके बाद एक इक्वेशन गिवन है that is limit x tending towards 0 1 plus p x upon x square is equal to 2 and then we have to find the value of p of 2। अच्छा, अभी देखो कैसे सोचेंगे इसमें। अगर हमें पी ऑफ 2 निकालना है, पी ऑफ 2 निकालना है, इसका मतलब मुझे पी एक्स पूरा का पूरा पता होना चाहिए। अब पी एक्स अगर पूरा का पूरा पता होना चाहिए तो हमें इन्फॉर्मेशन किस बात का गिवन है, एक तो लिमिटिंग वाला वैल्यू गिवन है, तो इस लिमिट को तो हम लोग अच्छे से सिंप्लीफाई कर सकते हैं। हम लोग बोल सकते हैं limit x tending towards 0 1 plus p x upon x square का वैल्यू अगर 2 गिवन है तो देखो ये तो कांस्टेंट है, इसका तो लिमिट 1 है ही। This means इसका वैल्यू कितना आ गया होगा लिमिटिंग कंडीशन 1, तभी ये कितना आ सकता है 2। देयरफॉर इस लिमिट को हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं डायरेक्टली क्वेश्चन में, limit x tending towards 0 p x upon x square, मतलब वो वाला जो एक्सप्रेशन गिवन था वैसे ही टाइम पास के लिए गिवन था और हमें पता चल गया this is equal to 1 होना चाहिए। तो क्वेश्चन में अगर इतना भी दे देता तो हमारा काम चल जाता, ठीक है। इससे तो हमने ये इन्फॉर्मेशन जुगाड़ा। अभी एक और इन्फॉर्मेशन गिवन है कि एक्सट्रीमम, एक्सट्रीमम का मतलब क्या होता है, एक्सट्रीमम का मतलब होता है पॉइंट ऑफ लोकल मैक्सिमा या लोकल मिनिमा, जिस पॉइंट पे कोई भी फंक्शन या पॉलिनोमियल अपना लोकल मैक्सिमा एंड या लोकल मिनिमा अटेंड करता है उसको हम लोग पॉइंट ऑफ एक्सट्रीमम बोलते हैं। तो local maxima local minima attend कर रहा है कहाँ पे, x is equal to 1 and x is equal to 2 पे। तो x is equal to 1 और x is equal to 2 को पी एक्स से लेना देना नहीं है, किससे लेना देना है एक्चुअल में, पी डैश एक्स से। तो हमें बेसिकली ये वाला इन्फॉर्मेशन गिवन है कि p dash of 1 is 0 and p dash of 2 is 0। उस लाइन से तो बस इतना पता चला हमें कि पी डैश एक्स में अगर x is equal to 1 डालेंगे तो 0 आ जाएगा, पी डैश एक्स में अगर x is equal to 2 डालेंगे तो 0 आ जाएगा। अब यहाँ से मुझे पता करना है, ये दो इन्फॉर्मेशन है मेरे पास, इससे मुझे पता करना है पॉलिनोमियल होगा क्या। अभी बताओ पॉलिनोमियल है कितने डिग्री का, 4 डिग्री का। तो 4 डिग्री का पॉलिनोमियल हमें एज्यूम करना पड़ेगा। तो तो हम लोग क्या करेंगे, रैंडम एक पॉलिनोमियल एज्यूम करेंगे, लेकिन जैसे ही रैंडम एज्यूम करेंगे हमारे दिमाग में थोड़ा सा शक आएगा कि a x to the power four plus b x cube plus c x square plus d x plus e, और इसमें कितने ज़्यादा कांस्टेंट हैं, पाँच पाँच, और हमारे पास इक्वेशंस कितने एक्चुअल में, दो ही, दो नॉलेज है हमारे पास, ठीक है, ओके। लेकिन और कोई ऑप्शन भी तो नहीं है, इसी को देखते हैं। अभी सोचो, इस लिमिट को ध्यान से देखते हैं, इससे बहुत कुछ पता चलता है। क्या पता चल रहा है, limit x tending to zero p x upon x square का वैल्यू वन के बराबर है। अगर p x upon x square का वैल्यू वन के बराबर है, इसका मतलब p x upon x square का लिमिट क्या करता होगा, एग्जिस्ट करता है। एग्जिस्ट करता है का मतलब मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ, जब एक्स जीरो को जा रहा है तो डिनोमिनेटर किधर जा रहा है, टेंडिंग टुवर्ड्स जीरो। तो इसका मतलब न्यूमरेटर को भी x is equal to zero पे किधर जाना चाहिए, जीरो को। This means p of zero कितना होना चाहिए एक्चुअल में, जीरो होना चाहिए। तो पी ऑफ जीरो अगर जीरो बोलोगे तो वहाँ से ई का वैल्यू तुम्हारा निकल के आ गया जीरो। इसका मतलब पॉलिनोमियल और भी सिंप्लीफाई हो गया और पॉलिनोमियल हमारा बन गया क्या, p x is equal to a x to the power four plus b x cube plus c x square plus d x. Okay, अभी इस लिमिट को और ध्यान से देखते हैं। ये जो लिमिट लिखा हुआ है, limit x tending towards zero p x upon x square, ठीक है, इसको हमें कैलकुलेट करना है। हमें पता चला ये जीरो बाई जीरो फॉर्म है। जीरो बाई जीरो फॉर्म है तो हम लोग लिमिट कैसे निकालते हैं, अगर पी एक्स के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं है तो हम लोग एल एच रूल लगाएंगे। जब हम एल एच रूल लगाएंगे तो this will be equal to limit x tending towards zero, ऊपर वाले का डिफ्रेंसिएशन पी डैश एक्स, नीचे वाले का डिफ्रेंसिएशन टू एक्स। ओके, फिर से हमने क्या देखा, डिनोमिनेटर किधर को जा रहा है, तो बोलेंगे जीरो को, तो न्यूमरेटर को भी किधर जाना पड़ेगा, जीरो को, तभी ये वाला लिमिट एग्जिस्ट करेगा। न्यूमरेटर जीरो को जाना पड़ेगा, देयरफॉर इसका मतलब क्या होता है, पी डैश जीरो किधर होगा, zero. P dash zero zero given है। ओके, तो पी डैश एक्स कितना आता है हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं यहाँ से। पी डैश एक्स मेरे पास आएगा four into a into x cube plus three into b into x square plus two into c into x plus d. अब बताओ पी डैश जीरो अगर जीरो के बराबर है, this means D का वैल्यू कितना है, जीरो। ओके, डी भी जीरो आ गया, इसका मतलब पी एक्स और भी सिंप्लीफाई हो गया। लास्ट टू टर्म्स कैसे आ गए, जीरो। तो हमारा पी एक्स बेसिकली है कितना, सिर्फ p x is A x to the power four plus b x cube plus c x square. वैसे भी दिख भी रहा था कि लिमिट तभी एग्जिस्ट करेगा जब सिर्फ एक्स स्क्वायर का टर्म होना चाहिए कम से कम, ठीक है। कैसे दिख रहा था, तो p x upon x square. अभी सोचो पी एक्स में a x to the power four plus b x cube plus c x square तक होगा तभी एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट जाएगा, ऊपर वाले का कुछ लिमिटिंग वैल्यू आ जाएगा। लेकिन अगर डी एक्स प्लस ई होता तो ये तो फालतू कैसे ही जीरो पे ही जाता, तो यहाँ से ही हमें दिख जाता। ओके, नेक्स्ट स्टेप हमें क्या आ गया, limit x tending towards zero p dash x upon two x. अभी बताओ अब इसका लिमिट निकालना है तो मैं क्या करूँगा, फिर से एल एच रूल लगाऊंगा। फिर से एल एच रूल लगाऊंगा तो क्या करूँगा, limit x tending towards zero p double dash x upon two. अच्छा अच्छा अच्छा, p double dash x upon two. अभी देखो नीचे वाला डिनोमिनेटर जीरो नहीं हो रहा है, ऊपर वाला जो भी है, तो ये लिमिटिंग कंडीशन आया कितना, p double dash zero upon two. लेकिन हमारा लिमिट का वैल्यू कितना गिवन है इसका, वन। इससे क्या पता चला पी डबल डैश जीरो का वैल्यू कितना है, टू। अच्छा, पी डबल डैश जीरो का वैल्यू टू है और पी डबल डैश जीरो है कितना, तो मैं बोलूँगा पी डैश एक्स कितना है, p dash x is four a x cube plus three b x square plus two c x. अच्छा, पी डबल डैश एक्स कितना है, तो मैं बोलूँगा twelve a x square plus six b x plus two c. Okay, और p dash, p double dash zero का वैल्यू कितना है, टू। तो जैसे ही इसमें x is equal to zero put करूँगा, पी डबल डैश जीरो का वैल्यू आएगा कितना, टू सी, और वो किसके बराबर है, टू के बराबर। देयरफॉर सी का वैल्यू कितना आ गया, वन। ओके, सी का वैल्यू वन आ गया। तो हमारे पास पी एक्स कितना आ गया, पी एक्स, पी एक्स आ गया a x to the power four plus b x cube plus c, c के जगह वन आ गया तो सी एक्स स्क्वायर। अच्छा, पॉलिनोमियल अब इतना आ गया। लिमिट वाला जो भी यूज़ था हमने लिमिट का यूज़ कर लिया। अभी हमने अभी तक किसका यूज़ नहीं किया है, हमने लिमिटिंग वाला जो ये था इसका यूज़ कर लिया, सिर्फ इसका यूज़ अभी तक नहीं किया है। P dash one is equal to zero and p dash two is equal to zero. Okay, तो इसको भी यूज़ करते हैं। P dash one is equal to zero and p dash two is equal to zero. पहले तो बताओ पी डैश एक्स कितना होगा, तो पी डैश एक्स तो बहुत बार निकाल लिया, that will be equal to four a x cube plus three b x square plus two x. P dash one का वैल्यू कितना है, जीरो, और पी डैश वन आएगा कितना, तो मैं बोलूँगा four a plus three b plus two, इसका वैल्यू आया जीरो। चलो एक इक्वेशन आया, that is four a plus three b is equal to minus two.
अभी निकालेंगे हम लोग P dash two. P dash two कितना आएगा देखो, two cube that is eight into four, thirty two a plus two square that is four, four into three is twelve b plus two into two that is four is equal to zero. तो यहाँ से फोर से अगर डिवाइड कर दिया जाए तो this is eight a plus three b plus one is equal to zero. तो eight a plus three b का वैल्यू कितना आ गया, माइनस वन। ओके, तो हमें ए और बी में दो इक्वेशन आया, four a plus three b is equal to one और दूसरा है eight a plus three b is equal to one. तो क्या करें हम लोग, क्या करेंगे, टू माइनस वन कर देंगे। टू माइनस वन करने से फ़ायदा क्या होगा, eight a minus four a is four a, three b three b कटा, minus one minus minus two that is minus one plus two which is one. This implies a is equal to what, one by four. अच्छा, ए का भी वैल्यू आ गया। ए का वैल्यू अगर आ गया तो हम लोग बी का वैल्यू निकाल सकते हैं, किसी एक में पुट ऑन कर दिया। चलो हम लोगों ने सेकेंड वाले में पुट किया तो eight into one by four plus three b this is equal to minus one, तो this is four into two, so three b is equal to minus three और b is equal to minus one. अच्छा, ए का value one by four, B का वैल्यू माइनस वन, तो हमारा जो पॉलिनोमियल है वो कितना आया, तो मैं बोलूँगा a x to the power four, a x to the power four plus b x cube, b x cube plus c x square. अपने पास फाइनली कितना पॉलिनोमियल आ गया। अब हमें चाहिए क्या था, पी ऑफ टू कितना होगा, तो पी ऑफ टू निकाला। P of two will be one by four into two to the power four minus two cube plus two square. So this is equal to two square that is four minus eight plus four, this is equal to zero. Therefore P of two is equal to zero. ये भी एक बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन था। हमने क्या बोला कि पहले एक जनरल पॉलिनोमियल मानो, वहाँ से हमने कैलकुलेट किया आगे, ठीक है। जनरल पॉलिनोमियल माना और हमने A B C D E का वैल्यू कैलकुलेट कर लिया। लेंदी मेथड था थोड़ा सा और हो गया।